तो पिछले एपिसोड में हमने देखा कि डीमंस ने सभी कॉन्टिनेंट पर हमला कर दिया था। ज़ुइंग और उसके दोस्त काफी सारे डीमंस को मारने में कामयाब हो जाते हैं, पर इस दौरान लिंगसी मारी जाती है। डीमंस का हमला अभी भी पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ था, इसलिए सभी लोग अलग अलग कॉन्टिनेंट में डीमन का सामना करने के लिए चले जाते हैं। अब आगे एपिसोड की शुरुआत में हम कुछ बंदों को देखते हैं जो डीमन बीस्ट से बच कर के भाग रहे थे। वो डीमन बीस्ट उन्हें मारने वाला होता है कि तभी यहाँ पर ज़ुइंग पहुँच जाता है और उस बीस्ट के साथ फाइट करने लगता है। वो बीस्ट ज़ुइंग को अपनी पूंछ से मारकर दूर फेंक देता है। तो अब ज़ुइंग का भी दिमाग खराब हो जाता है और वो अपने फायर और वाटर ड्रैगन से उस बीस्ट पर अटैक करके उसे मार देता है। साथ ही साथ ज़ुइंग को यहाँ पर उस बीस्ट से एक स्टोन भी मिलता है। अगले सीन में हम सिया सिटी का सीन देखते हैं। सभी वॉरियर डीमंस को हराकर वापस आ गए थे। इसके बाद वो सभी एल्डर के पास जाने लगते हैं। पैंगसान अभी भी लिंगसी को याद कर रहा था, तो ज़ुइंग कहता है कि तुम्हें भी हमारे साथ चलना चाहिए। अगले सीन में हम एल्डर्स को देखते हैं। यहाँ पर एल्डर्स की मीटिंग रखी गई थी। एल्डर साहब कहते हैं कि इस बार डीमंस का हमला बड़ा अजीब था, वो लड़ाई को बीच में ही छोड़ करके भाग गए। इस पर एल्डर सीकोंग कहते हैं कि कि डीमंस हमारे ताकतवर वॉरियर को देखकर डर के भाग गए, वो बहुत ही ज्यादा कमजोर है, मुझे तो हमारी जीत अभी से नजर आ रही है। इस पर एल्डर चैन कहते हैं कि डीमंस कुछ तो बड़ा कर रहे हैं, इसलिए वो लड़ाई को बीच में छोड़कर भाग गए। शायद उन डीमंस का यहाँ आने का कोई मकसद था, जो मकसद उनका पूरा हो चुका है और इसके बारे में हम कुछ भी नहीं जानते हैं। इसलिए हमें एक टीम बनाकर उन डीमंस का पीछा करना चाहिए ताकि हम उन डीमंस के बारे में जानकारी निकाल सके। तो एल्डर यून भी कहते हैं कि मैं आपकी बात से सहमत हूँ। इसके बाद एल्डर रोंग कहते हैं कि ये डीमंस इतने ताकतवर नहीं है कि हमें इनसे घबराने की जरूरत है। तो ज़ुइंग कहता है कि अगर इस बार कमजोर डीमंस ने हम पर हमला किया, पर क्या पता अगली बार इससे भी ज्यादा पावरफुल डीमंस हम पर हमला करे, तो हमें इन डीमन का पीछा करके इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए। इस पर एल्डर रोंग कहते हैं कि ये डीमंस हजारों सालों से ऐसे ही हमला करते आ रहे हैं, इसलिए हमें इन डीमंस के बारे में इतना चिंता करने की जरूरत नहीं है। एल्डर चैन और एल्डर रोंग के बीच बहस होने लगती है। एल्डर रोंग डीमंस के बारे में इन्वेस्टिगेशन करने के लिए अपना समय खराब नहीं करना चाहते थे, पर दूसरी तरफ एल्डर चैन डीमंस के बारे में इन्वेस्टिगेशन करना चाहते थे। तभी एल्डर साहब उन्हें शांत कराते हुए कहते हैं कि हमें आपस में इस तरह से नहीं झगड़ना चाहिए, क्योंकि डीमंस ने काफी तबाही मचाई है। डीमंस ने जो हमारा नुकसान किया है हमें भी उसकी भरपाई करनी है, और इसीलिए हमारे पास इतना ट्रेजर और इतना समय भी नहीं है कि हम डीमंस पर इन्वेस्टिगेशन कर सके। पर अगर डीमंस दोबारा हम पर हमला करेंगे तो हम उन डीमंस के बारे में इन्वेस्टिगेशन जरूर करेंगे। और ज्यादातर एल्डरों का भी मानना यही था कि हमें डीमंस का पीछा नहीं करना चाहिए, इसलिए ये मीटिंग यहीं पर खत्म हो जाती है और सभी लोग यहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद हम मास्टर क्यूबाई और ज़ुइंग को देखते हैं। मास्टर ज़ुइंग से कहते हैं कि अब तुम क्या करने वाले हो, तो ज़ुइंग कहता है कि मैं यूजिन को लेकर स्नो ईगल टेरिटरी जाने की सोच रहा हूँ।
तो मास्टर कहते हैं कि मैं तुम्हारा प्यार देखकर जेलस फील कर रहा हूँ। जुइंग कहता है कि आपको भी अपना प्यार जल्दी ही मिल जाएगा। तो मास्टर उसकी बात सुनकर किसी के बारे में सोचने लगते हैं। इसके बाद वो दोनों साथ में ड्रिंक करते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि जुइंग एल्डर चैन से मिलने के लिए आता है। एल्डर चैन उससे यहाँ आने का कारण पूछते हैं तो जुइंग उन्हें वही स्टोन दिखाता है जो उसे डीमन के साथ फाइट करते हुए मिला था। एल्डर उसे देखकर एक बार के लिए चौंक जाते हैं और फिर जुइंग से अपने साथ आने को कहते हैं। इसके बाद वो जुइंग को एक सीक्रेट प्लेस में लेकर आते हैं और बताते हैं कि इस जगह मेरी इजाजत के बिना कोई भी नहीं आ सकता और ना ही कोई हमारी बातें सुन सकता है। तो जुइंग कहता है कि क्या आपको डर है कि वहाँ कोई हमारी बातें सुन सकता है? तो एल्डर कहते हैं कि तुमने बिल्कुल सही सोचा, यहाँ हमारी बातें कोई नहीं सुन सकता। अब मैं तुम्हें जो बात बताने वाला हूँ उसे तुम्हें ध्यान से सुनना है। तुम्हारे हाथ में जो स्टोन है वो डीमन गॉड का वाटर स्टोन है और डीमंस इसकी मदद से अपनी ताकत को कई गुना बढ़ा लेते हैं। जुइंग कहता है कि डीमन गॉड सभी मेन सिटी पर हमला कराकर कुछ बड़ा करना चाहता है। एल्डर कहते हैं कि ऐसा लगता है कि डीमन गॉड कुछ तो प्लान कर रहा है। साथ ही साथ बताते हैं कि पिछली बार डीमंस ने हमारे कई सारे साथियों को ताकतवर बनाने का लालच दे करके अपनी डीमन आर्मी में ज्वाइन करा लिया था, जो हमारी जानकारी डीमंस को दिया करते थे। पर हमने उनमें से कई सारे लोगों को पकड़ लिया था, पर कुछ लोग थे जो उस समय बच गए थे और इस बार डीमन गॉड दोबारा आ रहा है। मुझे डर है कि कहीं वो दोबारा से कई सारे लोगों को लालच दे करके डीमन गॉड अपनी सेना में भर्ती न करा ले। तो जुइंग गुस्से में कहता है कि डीमंस ने न जाने हमारे कितने भाइयों को मार डाला, कोई इतना कैसे गिर सकता है कि वो डीमन गॉड की आर्मी में शामिल हो जाए। इसके बाद एल्डर चैन कहते हैं कि मेरे पास एक प्लान है, मैं गुप्त रूप से कुछ लोगों को डीमंस के बारे में पता करने के लिए भेजूंगा और जुइंग से भी ट्रेनिंग करके जल्द ही ब्रेक थ्रू करने को कहते हैं। साथ ही साथ कई सारे पावरफुल डीमन और डीमन गॉड्स के बारे में जुइंग को बताते हैं। जुइंग कहता है कि मैं और ज़्यादा मेहनत करूंगा, मुझे यकीन है कि मैं जल्दी सेंटी लेवल पर भी पहुंच जाऊंगा। इस पर एल्डर कहते हैं कि मुझे तुम पर पूरा भरोसा है और तुम्हारी ट्रू मीनिंग की ताकत लड़ाई में हमारे काफी काम आएगी, तुम ही अब हमारी आखिरी उम्मीद हो। जुइंग कहता है कि मैं आपकी उम्मीदों पर जरूर खड़ा होऊंगा। अगले सीन में हम सुकिन को देखते हैं जो जुइंग के लिए एक ड्रेस तैयार कर रही थी। तभी एक सर्वेंट आकर बताती है कि मास्टर जुइंग वापस आ गए हैं। सुकिन देखती है कि जुइंग यूजिन के साथ आया था। वो जुइंग से उसका हालचाल पूछती है तो जुइंग कहता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इसके बाद जुइंग यूजिन से अपने साथ स्नो ईगल टेरिटरी चलने के लिए पूछता है और यूजिन भी उसके साथ जाने के लिए तैयार हो जाती है। ये देखकर सुकिन का दिल टूट जाता है क्योंकि वो भी जुइंग को प्यार करती थी, पर जुइंग तो सिर्फ यूजिन को ही प्यार करता है। अगले सीन में हम एल्डर चैन को देखते हैं जो यांगबो, टीना और जैंग को मिशन देते हैं कि उन्हें डीमंस का पीछा करके उनके बारे में जानकारी इकट्ठा करनी है और इस मिशन के बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए। इसके बाद व्यू चेंज होता है और हम डीमन गॉड का पैलेस देखते हैं। यहाँ पर डीमन गॉड के दो चमचे होते हैं जो कि थर्ड प्रीस्ट और ग्रेट प्रीस्ट है। वो दोनों डीमन गॉड के आगे झुककर उसे ग्रेट करते हैं। इसके बाद डीमन गॉड दोनों प्रीस्ट से कहता है कि तुम्हें मेरी रियल बॉडी को जल्द से जल्द ढूंढना होगा और उसे जगाना है ताकि मैं सिया क्लैन पर जल्द से जल्द कब्जा कर सकूं। दोनों प्रीस्ट कहते हैं कि डीमन गॉड, हम जल्द से जल्द आपकी रियल बॉडी को जगाने की कोशिश करेंगे। इसके बाद हमें कुछ महीने बाद का सीन दिखाया जाता है और जुइंग एल्डर चैन से मिलने के लिए आया था। जुइंग एल्डर चैन को बताता है कि मैं सेंट लेवल पर पहुंच चुका हूं और ये जानकर एल्डर चैन बहुत खुश हो जाते हैं और जुइंग को कॉन्ग्रेचुलेशन कहते हैं। साथ ही साथ वो जुइंग को एक नया स्पेयर भी देते हैं और कहते हैं कि ये स्पेयर गॉड रेल्म के स्टार स्टोन से बनाया गया है। ये स्पेयर किसी भी धातु को काट सकता है। इसके बाद वो जुइंग को एक नई ड्रेस देते हैं और बताते हैं कि इस ड्रेस को वाटर और फायर एलिमेंट की ट्रू मीनिंग से रिफाइन किया गया है और ये तुम्हारी पावर को बहुत बढ़ा देगा। जुइंग कहता है कि मैं तो बस अभी सेंटर लेवल पर पहुंचा हूं और आपने जो मुझे ट्रेजर दिए हैं वो डेमी गॉड लेवल पर पहुंचने पर मिलते हैं। एल्डर कहते हैं कि तुम्हें ज्यादा हम्बल होने की जरूरत नहीं है, तुम्हें ये ट्रेजर रख लेने चाहिए। इसके बाद वो जुइंग से कहते हैं कि मुझे पता चला है कि यूसी सिटी पर डीमन गॉड अलायंस के कुछ लोग हैं और ये सिटी तुम्हारे स्नो ईगल के अंदर आती है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम वहाँ जाकर डीमन गॉड अलायंस को खत्म कर दो। पर याद रहे, अगर वो तुमसे ज्यादा ताकतवर है तो तुम्हें उनके साथ फाइट नहीं करनी है और ये इन्फॉर्मेशन तुम्हें मुझे ला करके देनी है। इसके बाद हमें कुछ दिन बाद का सीन दिखाया जाता है। जुइंग यूसुई सिटी में आ गया था। तभी यूजिन कम्युनिकेशन ब्रेसलेट के थ्रू जुइंग से पूछती है कि क्या तुम्हें डीमन गॉड अलायंस के बारे में कोई जानकारी मिली? तो जुइंग कहता है कि मुझे यहाँ आए हुए काफ़ी दिन बीत चुके हैं पर अभी तक मुझे डीमन गॉड अलायंस के बारे में कोई भी जानकारी नहीं मिली है। तो यूजिन कहती है कि डीमंस अपने काम को बड़ी सीक्रेटली करते हैं, इसलिए तुम्हें अपना ख्याल रखना होगा। अब जुइंग को यहाँ पर एक बग्गी आती हुई दिखाई देती है तो जुइंग उसे देखने लगता है क्योंकि इस बग्गी को कुछ ताकतवर लोग प्रोटेक्ट कर रहे थे। इसके बाद उस बग्गी में से एक बंदा बाहर निकलता है और फिर एक लेडी बाहर निकलती है, जिसे देखकर जुइंग थोड़ा चौंक जाता है क्योंकि बग्गी के अंदर से यूजी बाहर निकलती है। अगर आप इसे भूल गए हैं तो मैं आपको बता दूं कि ये लड़की और जुइंग पहले एक दूसरे से प्यार करते थे, पर जुइंग अपने पेरेंट्स को मोयांग फैमिली से आज़ाद कराना चाहता था, इसलिए वो हमेशा ट्रेनिंग में ध्यान देता था और यूजी तो जल्द से जल्द जुइंग से शादी करना चाहती थी पर ऐसा हो नहीं सका और यूजी के फादर के जिद करने पर यूजी ने सी फैमिली के यंग मास्टर के साथ शादी कर ली। जुइंग कहता है कि मैंने सोचा नहीं था कि मैं इस तरह यूजी को दोबारा देखूंगा। इसके बाद वो लोग रेस्टोरेंट के अंदर आ जाते हैं। यूजी कहती है कि तुम मुझसे क्या बात करना चाहते हो। इसके बाद वो बंदा सभी गार्ड को दूर जाने को कहता है। इस बंदे का नाम किन है। किन यूजी से यूसुई सिटी का एक छोटा सा हिस्सा खरीदना चाहता था जिसकी कीमत वो तीन लाख गोल्ड कॉइन देने के लिए तैयार था, पर यूजी कहती है कि मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि मैं तुम्हें वो जगह दस लाख गोल्ड कॉइन से कम में नहीं बेचने वाली हूँ, क्योंकि डीमंस ने हमला करना शुरू कर दिया है और हमारे सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए हमारे पास एक ट्रांसेंडेंट वॉरियर है, इसलिए यहाँ की जमीन बहुत कीमती है। अगर तुम्हें सौदा करना है तो दस लाख गोल्ड कॉइन लेकर के आना, वरना दोबारा मेरा समय खराब मत करना। और यहाँ से जाने लगती है। पर किन अपने गार्ड की मदद से यूजी को पकड़ लेता है और अपनी पावर से यूजी के गार्ड को पकड़ करके मार देता है। यूजी अपनी मदद के लिए चिल्लाने लगती है और ज़ुइंग उसकी आवाज़ सुन लेता है। इसके बाद ज़ुइंग बाहर खड़े गार्ड को पीटते हुए अंदर आने लगता है। किन ज़ुइंग से कहता है कि तुम्हें मेरे गार्ड को मारने की हिम्मत कैसे हुई, और फिर अपने गार्ड से कहता है कि इस बंदे को जाकर मार दो। वो बंदा ज़ुइंग को मारने के लिए आगे बढ़ता है, पर ज़ुइंग उसे अपने एक ही अटैक में मार देता है। इसके बाद किन खुद ही ज़ुइंग पर अटैक करने लगता है, लेकिन ज़ुइंग उसके अटैक को बड़ी आसानी से ब्लॉक कर रहा था और अपना एक छोटा सा अटैक किन के ऊपर करता है, जिससे किन दूर जाकर के गिरता है। इसके बाद किन ज़ुइंग से कहता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हुई कि तुमने फेहुओ चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मेंबर पर अटैक करने की कोशिश करी, मैं अपने एल्डर से तुम्हारी शिकायत करूंगा। और इसके बाद किन यहाँ से भागने लगता है। ज़ुइंग कहता है कि मैंने इसे अपनी लेजेंड लेवल की पावर दिखाई थी, इसके बावजूद भी ये किसी से मदद मांगने चला गया। क्या स्नो ईगल में लेजेंड लेवल से भी ज्यादा ताकतवर लोग आ गए हैं? मुझे उस बंदे का पीछा करके देखना चाहिए कि वो कहाँ जा रहा है। इसके बाद ज़ुइंग भी यहाँ से जाने लगता है। तो यूजी पूछती है कि तुम कौन हो? ज़ुइंग कहता है कि मैं तुम्हारा पुराना दोस्त हूँ। यूजी ज़ुइंग को पंद्रह से बीस साल बाद देख रही थी, इसलिए वो ज़ुइंग को पहचान नहीं पा रही थी। इसके बाद हम किन को देखते हैं जो भागते भागते एक पैलेस तक आ गया था और ज़ुइंग भी उसका पीछा करते हुए यहाँ पहुँच गया था। किन महल के अंदर जाने की कोशिश करता है, पर गार्ड उसे रोकते हुए कहते हैं कि तुम्हारे पास कोई परमिशन लेटर नहीं है, इसलिए तुम यहाँ से अंदर नहीं जा सकते हो। किन उन गार्ड से कहता है कि मेरी जान खतरे में है, इसलिए मैं डीमन गॉड अलायंस को ज्वाइन करना चाहता हूँ, तुम मुझे अंदर जाने दो और इसके बदले में मैं तुम्हें ढेर सारे गिफ्ट दूंगा। पर वो गार्ड उसे बिल्कुल भी अंदर नहीं जाने देते हैं। ज़ुइंग उन गार्ड को देख करके कहता है कि ये गार्ड लेजेंड लेवल पर है, पर इनकी पावर को छिपाकर सिल्वर मून लेवल पर करा गया है। इस पैलेस के अंदर मुझे कुछ तो गड़बड़ लग रही है। इसके बाद ज़ुइंग उन गार्ड के पास पहुंच जाता है और वो गार्ड ज़ुइंग को देखकर उस पर अटैक कर देते हैं, लेकिन ज़ुइंग उन पर अपने एक ही अटैक से उन्हें ढेर कर देता है। इसके बाद ज़ुइंग तेजी से जाकर किन को पकड़ लेता है और किन बेहोश होकर के नीचे गिर जाता है। तभी यहाँ पर दो डीमन बीस्ट भी आ जाते हैं। ज़ुइंग उन्हें देख करके कहता है कि आज काफी दिनों के बाद मुझे डीमन गॉड अलायंस का पता चल ही गया। इनमें से एक बीस्ट ज़ुइंग के ऊपर अटैक कर देता है, पर ज़ुइंग उसे अपने एक ही अटैक से ढेर कर देता है। तो ये देखकर दूसरा बीस्ट कहता है कि ये बंदा तो बहुत ज्यादा पावरफुल है, क्या ये बंदा ट्रांसेंडेंट लेवल पर है? पर आखिर इतना पावरफुल बंदा यहाँ क्या करने आया है? इसके बाद ज़ुइंग उस बीस्ट पर भी अटैक करता है और दरवाजे को तोड़ता हुआ सीधा पैलेस के अंदर आ जाता है। तभी यहाँ पर बहुत सारे डीमन आने लगते हैं और ज़ुइंग पर हमला कर देते हैं। ज़ुइंग और इनके दरमियान एक खतरनाक फाइट होने लगती है, पर ज़ुइंग इन्हें बड़ी आसानी से हरा रहा था। इसके बाद एक गोले से गोल्डन कलर की एनर्जी ज़ुइंग के पास आने लगती है, तो ज़ुइंग अपने स्पीयर से उस गोले को ही तोड़ देता है और डीमंस ने भी ज़ुइंग पर अटैक करना बंद कर दिया था। वो डीमन ज़ुइंग को अंदर जाने का इशारा करते हैं। इसके बाद ज़ुइंग पैलेस के अंदर आ जाता है और तभी उसके सामने बहुत सारा डार्क ऑरा आने लगता है और इस डार्क ऑरे में से निकलता है डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस। और पिछले एपिसोड में हमने जिस डीमन गॉड को देखा था वो इन सभी डीमन गॉड का बाप ग्रैंड डीमन गॉड था। इसके बाद डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस छोटा हो जाता है। ज़ुइंग उसे देखकर कहता है कहीं ये डीमन गॉड तो नहीं है। वो डीमन ज़ुइंग से उसका नाम पूछता है। ज़ुइंग बताता है कि मेरा नाम डोंगबो ज़ुइंग है और तुम डीमन की यहाँ आने की हिम्मत कैसे हुई। वो डीमन ज़ुइंग से कहता है कि बच्चे तुम एक ट्रांसेंडेंट वॉरियर लगते हो, पर क्या तुम्हें पता है कि मैं कौन हूँ। ज़ुइंग कहता है मैं तुझे जानकर भी क्या करूँगा, तू एक डीमन है और मेरे लिए बस एक डीमन ही रहेगा। वो डीमन ज़ुइंग से कहता है कि मैं डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस हूँ और मेरा नाम वुयुन हुओ है। इसके बाद वुयुन ज़ुइंग से कहता है कि मैंने तुम्हारे अंदर कुछ खास एबिलिटी देखी है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम अपने सिया क्लैन से बात करो कि सिया क्लैन वाले हमारे डीमंस को रहने के लिए कोई जगह दे, क्योंकि हम सभी अंधेरे में रहते रहते बहुत थक चुके हैं। ज़ुइंग कहता है कि तुम डीमन बस लोगों को मारना और लूटना जानते हो, तुम्हारी ये कहने की हिम्मत कैसे हुई कि तुम हमारे सिया क्लैन में आकर रहना चाहते हो। अब वुयुन समझ जाता है कि ज़ुइंग के सामने उसकी दाल नहीं गलने वाली, तो डीमन गॉड ज़ुइंग से कहता है कि तुम्हें मेरी डीमन गॉड अलायंस को ज्वाइन कर लेना चाहिए, इसके बदले में मैं तुम्हें दो करोड़ गोल्ड कॉइन दूंगा। ज़ुइंग सोचने लगता है कि आखिर इस जगह में ऐसा क्या है जो ये डीमन इस जगह को बचाने के लिए इतने सारे पैसे देने के लिए राजी हो गया। अब वो डीमन दो करोड़ की जगह पाँच करोड़ गोल्ड कॉइन देने के लिए राजी हो जाता है, पर ज़ुइंग उसकी डीमन गॉड अलायंस को ज्वाइन करने के लिए मना कर देता है। इसके बाद डीमन गॉड सोचता है कि ग्रैंड डीमन गॉड के प्लान को पूरा करने के लिए ये जगह बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इस जगह को अपने हाथ से नहीं जाने दे सकता। और ज़ुइंग से कहता है कि मैंने तुम्हें अपनी डीमन गॉड अलायंस में ज्वाइन कराने की कोशिश करी पर तुमने इसके लिए इनकार कर दिया, अब तुम्हें मरने से कोई नहीं बचा सकता। और ज़ुइंग के साथ फाइट करने के लिए रेडी हो जाता है। तो ज़ुइंग भी अपनी फायर पावर को एक्टिवेट करते हुए उस डीमन पर एक अटैक करता है। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। ज़ुइंग उस डीमन गॉड पर एक फायर अटैक करता है, पर वो डीमन गॉड ज़ुइंग के इस अटैक को डॉज कर लेता है। इसके बाद ज़ुइंग दोबारा से डीमन गॉड पर अटैक करने के लिए जाता है। तभी डीमन गॉड एक दूसरे डीमन को बुलाता है जिसका नाम दाबिक्सी है और दाबिक्सी यहाँ पर आकर ज़ुइंग पर अटैक कर देता है। ज़ुइंग दाबिक्सी के अटैक को ब्लॉक करते हुए खुद को बचा लेता है अब वो डीमन गॉड जूइंग से कहता है कि तुम्हें मरने से अब कोई नहीं बचा सकता और फिर यहाँ से चला जाता है। दाबिक्सी जूइंग से कहता है कि काफी टाइम से मुझे किसी के साथ खेलने का मौका नहीं मिला और आज मुझे तुम्हारे साथ खेल के काफी मजा आने वाला है। तभी जूइंग के पास जो कम्युनिकेशन ब्रेसलेट होता है इसके थ्रू जूइंग को बताया जाता है जल्द ही मास्टर क्यूबाई तुम्हारे पास पहुंच जाएंगे। दाबिक्सी जूइंग पर अटैक करते हुए कहता है कि बच्चे तुम्हारे पास जो वेपन है वो डेमीगॉड लेवल के वेपन है, पर तुम तो अभी तक डेमीगॉड लेवल पर पहुंचे भी नहीं हो, तुम्हारे पास ये वेपन बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। जूइंग उसके अटैक को डॉज कर रहा था और साथ ही साथ दाबिक्सी पर एक अटैक करता है और दाबिक्सी सीधा बाहर आकर के गिरता है। दाबिक्सी जूइंग की पावर देखकर समझ जाता है जूइंग कुछ ही समय पहले सेंटर लेवल पर पहुंच गया है। इसके बाद हमें पांच दिन पहले का सीन दिखाया जाता है। हम जूइंग को देखते हैं जो यूजिन के पास आता है। जूइंग उसे पूछता है कि तुम इतनी परेशान क्यों लग रही हो, तो यूजिन बताती है कि मास्टर चैन ने हमें एक मिशन दिया है कि हमें डीमन जनरल के बारे में पता करना है कि उसके क्या इरादे हैं और इसलिए मुझे मिशन में जाना होगा। जूइंग कहता है कि इस बार मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकता हूँ, मुझे पता है कि तुम ताकतवर हो पर तुम्हें अपना ख्याल रखना होगा। जूइंग इसलिए यूजिन के संग नहीं जा सकता था क्योंकि एल्डर चैन ने जूइंग से कहा था कि उसे जल्द से जल्द अपना ब्रेक थ्रू करना है। यूजिन जूइंग को अलविदा कहकर यहाँ से चली जाती है। अगले सीन में हम जूइंग को देखते हैं जो अपनी कल्टीवेशन कर रहा था। जूइंग कहता है कि मैंने फायर एलिमेंट, वाटर एलिमेंट और विंड एलिमेंट की ट्रू मीनिंग को हासिल कर लिया है। मैं थ्री एलिमेंट को एक साथ कंबाइन करने में कामयाब रहा और अब मुझे अर्थ एलिमेंट को भी कंबाइन करना होगा। अगर मैं चारों एलिमेंट को एक साथ कंबाइन कर लेता हूँ तो मुझे यकीन है कि मैं सेंटर लेवल तक पहुंच जाऊंगा। इसके बाद जूइंग अर्थ एलिमेंट की प्रैक्टिस करने लग जाता है और कुछ ही दिनों में जूइंग अर्थ एलिमेंट की पावर को भी हासिल कर लेता है। जूइंग कहता है कि फाइनली मैं सेंटर लेवल पर पहुंच गया हूं और इसके बाद जूइंग अपने दुई की क्लोन बनाने की कोशिश करता है पर वो ऐसा नहीं कर पाता। जूइंग कहता है कि मैं इस तरह से हार नहीं मान सकता और फिर एक बार दोबारा कोशिश करता है। जूइंग अपने चारों एलिमेंट को बाहर निकालता है। हम देखते हैं कि फायर ड्रैगन, वाटर ड्रैगन और विंड ड्रैगन और अर्थ ड्रैगन, और उन्हें एक साथ कंबाइन करने की कोशिश करता है। और इस प्रोसेस में जूइंग को बहुत ज्यादा तकलीफ होने लगती है पर जूइंग हार नहीं मानता है और कुछ ही देर बाद जूइंग चारों एलिमेंट की पावर को एक साथ कंबाइन करने में कामयाब हो जाता है। और हम देखते हैं कि जूइंग के शरीर से बहुत ज्यादा एनर्जी निकलने लगती है और साथ ही साथ जूइंग अब अपने दुई की क्लोन भी बना लेता है। इसके बाद जूइंग इन क्लोन के साथ प्रैक्टिस करने लगता है ताकि वो इन क्लोन को अच्छे से कंट्रोल कर सके। और फिर हम प्रेजेंट का सीन देखते हैं। दाबिक्सी जूइंग पर अपने डेमोनिक ऑरा से अटैक करता है लेकिन जूइंग उसे बड़ी आसानी से डॉज कर लेता है इसके बाद ज़ूइंग अपने क्लोन बना लेता है और दाबिक्सी पर अटैक करके उसे इंजर्ड करने लगता है। दाबिक्सी को शुरू शुरू में तो समझ में नहीं आता है कि ज़ूइंग उस पर कहां से अटैक करने वाला है, पर वो जल्दी ही ज़ूइंग की चाल को समझ जाता है और ज़ूइंग के सारे क्लोन को डिस्ट्रॉय कर देता है। पर तभी ज़ूइंग दाबिक्सी के पीछे आ जाता है और सीधा दाबिक्सी की सींग पर अटैक कर देता है, क्योंकि इन एबिस डीमन की सारी ताकत उनकी सींग पर होती है। अगर उसकी सींग को तोड़ दिया जाए तो वो डीमन उसी वक्त मारा जाएगा। पर ज़ूइंग ये देखकर हैरान हो जाता है कि इतना पावरफुल अटैक करने के बाद भी दाबिक्सी की सींग बस जरा से इंजर्ड होती है और वो कुछ ही देर में पूरी तरह से हील हो जाती है। दाबिक्सी समझ जाता है कि वो ज़ूइंग को नहीं हरा सकता, इसलिए वो डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस से मदद मांगता है। डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस कहता है कि तुम्हें ज़ूइंग को रोक कर रखना होगा, अगर जरूरत पड़ेगी तो मैं अपनी मिस्टीरियस टेक्निक का इस्तेमाल करके तुम्हें बचा लूंगा। और फिर ज़ूइंग और दाबिक्सी एक दूसरे के साथ दोबारा फाइट करने लग जाते हैं। वो दोनों एक दूसरे पर अटैक किए जा रहे थे, तभी दाबिक्सी अपना वेपन फेंक कर ज़ूइंग के ऊपर मारता है, जिससे ज़ूइंग बाल बाल बचता है। ज़ूइंग कहता है कि मुझे इस डीमन को जल्दी से हराना होगा और इसके बाद वो अपने चारों एलिमेंट की पावर का यूज करता है और water dragon, fire dragon, wind dragon और अर्थ ड्रैगन से दाबिक्सी को पकड़ लेता है। दाबिक्सी ये देखकर बहुत ही ज्यादा घबरा जाता है और डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस से मदद मांगते हुए कहता है कि प्लीज मुझे बचा लो, मैं इतने जल्दी नहीं मरना चाहता हूँ। पर डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस दाबिक्सी की मदद करने के लिए नहीं आता है। अब ज़ूइंग अपने चारों एलिमेंट की पावर को कंबाइन करके दाबिक्सी पर अटैक करके उसे इंजर्ड करने लगता है, जिससे दाबिक्सी बहुत ज्यादा इंजर्ड हो जाता है। इसके बाद ज़ूइंग दाबिक्सी के पास जाकर के उसके सींग पर एक पावरफुल अटैक करके उसे तोड़ देता है और दाबिक्सी यहीं पर मारा जाता है। इसके बाद हम डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस को देखते हैं। वो कहता है कि मुझे ज़ूइंग से जल्द से जल्द छुटकारा पाना होगा, नहीं तो वो मेरे लिए मुसीबत खड़ी कर सकता है। और वो एक पिलर के पास जाकर उस पर कुछ करने वाला होता है कि तभी ज़ूइंग उस पर अपने स्पेयर से अटैक कर देता है। डीमन गॉड ज़ूइंग से कहता है कि मैंने तुम्हें कम आंक लिया, तुम तो मेरी सोच से भी ज्यादा ताकतवर निकले। साथ ही साथ वो समझ जाता है कि ज़ूइंग को हराना उसके लिए बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है, तो वो ज़ूइंग को दोबारा से अपनी डीमन गॉड अलायंस में ज्वाइन होने का ऑफर देता है। ज़ूइंग कहता है कि मैं तुम्हारे डीमन गॉड अलायंस को कभी ज्वाइन नहीं करूंगा, तुम डीमंस बस हमेशा लोगों को मारना जानते हो और तबाही मचाते हो। मैं सभी डीमंस को मार के अपने दोस्तों की मौत का बदला लूंगा और डीमन गॉड के साथ फाइट करने के लिए रेडी हो जाता है। इस पर डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस कहता है कि अगर तुम मेरे साथ लड़ना ही चाहते हो तो ठीक है, अब मैं तुम्हें अपनी पूरी पावर दिखाऊंगा और अपने डार्क ऑरा को चारों तरफ फैला देता है। ज़ूइंग को कुछ दिखाई नहीं देता है। जब डार्क ऑरा हटता है तो ज़ूइंग देखता है कि डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस यहाँ पर नहीं है। ज़ूइंग उसे यहाँ वहाँ ढूंढने लगता है। वो डीमन गॉड ज़ूइंग के पीछे आ जाता है और अपने कई सारे क्लोन बनाकर ज़ूइंग को चारों तरफ से घेर लेता है और इसके बाद ज़ूइंग पर बहुत सारे डेमोनिक स्लैश करता है, पर ज़ूइंग इन सभी स्लैश से खुद को बचा लेता है। इसके बाद वो डीमन गॉड अपने सभी क्लोन को वापस बुला लेता है और एक पावरफुल स्लैश ज़ुइंग पर करता है, जिससे ज़ुइंग बड़ी मुश्किल से खुद को बचाता है। ज़ुइंग कहता है कि इसका ये अटैक पिछले वाले अटैक से काफी पावरफुल था। डीमन गॉड ज़ुइंग से कहता है कि क्या तुम्हें मेरी पावर देखकर डर लग रहा है? ज़ुइंग कहता है अगर तुम जैसे डीमन से मैं डरता तो तुम्हारा सामना करने कभी यहाँ आता ही नहीं। तभी यहाँ पर मास्टर क्यूबाई भी ज़ुइंग की मदद करने पहुंच जाते हैं। वो ज़ुइंग को बताते हैं कि एल्डर चैन ने मुझे यहाँ तुम्हारी मदद करने के लिए भेजा है। ज़ुइंग मास्टर को बताता है कि ये डीमन लोअर डेमीगॉड लेवल पर है। तो मास्टर कहते हैं कि आखिर मैं भी इसकी पावर देखना चाहता हूँ और उस डीमन गॉड पर एक डायमेंशन स्लैश करते हैं, जिससे वो डीमन गॉड आसानी से बच जाता है और मास्टर पर अटैक करता हुआ सीधा ज़ुइंग पर अटैक करने चला जाता है। तो ये देखकर ज़ुइंग भी अपनी विंड एलिमेंट का पावर यूज करते हुए डीमन गॉड के अटैक को रोक लेता है। इसके बाद मास्टर और ज़ुइंग डीमन गॉड को हराने का प्लान बनाने लगते हैं, पर तभी वो डीमन गॉड उन पर अटैक कर देता है। तो ज़ुइंग भी अपने स्पेयर से डीमन गॉड पर अटैक करता है। तभी डीमन गॉड अपने बहुत सारे क्लोन बनाने लगता है और मास्टर और ज़ुइंग को चारों तरफ से घेर लेता है। मास्टर डीमन गॉड से कहते हैं कि तुम्हारी ये चाल बहुत ही ज्यादा घटिया है और डीमन गॉड के क्लोन पर अपनी डायमेंशन ब्लेड से अटैक कर देते हैं। पर हम देखते हैं कि मास्टर के इस अटैक से क्लोन को कुछ भी नहीं होता है। मास्टर ज़ुइंग से कहते हैं कि मेरे डायमेंशन ब्लेड के अटैक से इसके क्लोन को कुछ भी नहीं हुआ, हमें इन क्लोन्स को हराने के लिए कोई दूसरा रास्ता ढूंढना होगा। तो इसके बाद ज़ुइंग अपनी फायर पावर का इस्तेमाल करते हुए सभी क्लोन्स पर अटैक करके उन्हें खत्म कर देता है और फिर उन्हें असली डीमन गॉड दिख जाता है। ज़ुइंग बिना कुछ सोचे समझे डीमन गॉड पर सीधा अटैक करने के लिए चला जाता है। मास्टर उसे रोकने की कोशिश करते हैं, पर तब तक ज़ुइंग डीमन गॉड के पास पहुंच जाता है। तभी डीमन गॉड ज़ुइंग पर एक अटैक करता है जो बिल्कुल ब्लैक होल की तरह था और ज़ुइंग उस ब्लैक होल के अंदर जाने लगता है। मास्टर क्यूबाई अपनी डायमेंशन ब्लेड को बड़ा करके ज़ुइंग के आगे लाकर उसे बचा लेते हैं। ज़ुइंग डीमन गॉड को हराने का एक प्लान बनाता है और मास्टर से कहता है कि आप डीमन गॉड पर पीछे से अटैक करके उसे उलझाना और मैं आगे से अटैक करके उसे खत्म कर दूंगा। अब जैसे ही मास्टर यहाँ से जाते हैं तो ब्लैक होल दोबारा से ज़ुइंग को अपने अंदर खींचने लगता है। ज़ुइंग सोचने लगता है कि आखिर इस ब्लैक होल को कैसे नष्ट किया जाए और वो अपनी फायर पावर का इस्तेमाल करते हुए ब्लैक होल पर अटैक कर देता है। और हम देखते हैं कि वो ब्लैक होल धीरे धीरे छोटा होने लगता है और कुछ ही देर में ब्लैक होल पूरी तरह से गायब हो जाता है। और ये देखकर तो डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस भी हैरान हो जाता है। वो समझ जाता है कि ज़ुइंग और मास्टर को एक साथ नहीं हरा सकता, इसलिए वो यहाँ से भागने लगता है। तभी मास्टर उस पर अटैक करते हैं, पर वो मास्टर के अटैक से बचकर यहाँ से भागने में कामयाब हो जाता है। ज़ुइंग कहता है कि हम हार गए, वो डीमन ऑफ डार्कनेस यहाँ से बचकर भागने में कामयाब हो गया। तो मास्टर क्यूबाई कहते हैं कि तुम्हें इतना उदास होने की जरूरत नहीं है, हम अगली बार उसे बचकर भागने नहीं जाने देंगे।
और साथ ही साथ ज़ुइंग से कहते हैं कि मैं तुमसे काफ़ी वक्त से नहीं मिला हूँ और अब तो तुम सेंटर लेवल पर भी पहुँच गए हो। मुझे तुम पर यकीन है कि कुछ ही दिनों में तुम मुझसे भी ज़्यादा ताकतवर हो जाओगे। ज़ुइंग कहता है कि ये तो बस आपकी मदद से हो पाया कि हम उस डीमन गॉड को हराने में कामयाब रहे। तो इस पर मास्टर कहते हैं कि जब मैं यहाँ आ रहा था तो मैंने रास्ते में एक टीयर फोर के डीमन को मरा हुआ देखा। डेमोनिक होली लिस्ट में उसकी रैंक टेन से रैंक थर्टी तक होगी। ज़ुइंग कहता है कि फ्यूचर में मेरा सामना इनसे भी कई ज्यादा पावरफुल डीमन के साथ होगा, इसलिए मुझे और भी ज्यादा ताकतवर बनना है। इसके बाद मास्टर क्यूबाई कहते हैं कि डीमंस यहाँ जरूर कुछ कर रहे थे, इसलिए हमें इस जगह को अच्छे से इन्वेस्टिगेशन कर लेना चाहिए। इसके बाद दोनों इस जगह की छानबीन करने लगते हैं। ज़ुइंग सोचता है कि मेरे अटैक करने से पहले demon god of darkness in pillar के साथ कुछ तो करने वाला था। तभी यहाँ पर मास्टर क्यूबाई आ जाते हैं और कहते हैं कि मुझे यहाँ कुछ भी अजीब नहीं दिखाई दिया। ज़ुइंग इशारा करते हुए पिलर की तरफ दिखाता है कि वहाँ कुछ सिंबल बने हुए हैं और उन सिंबल को दबाने को कहता है। इसके बाद मास्टर क्यूबाई और ज़ुइंग एक एक करके चारों पिलर के सिंबल को दबा देते हैं। इसके बाद ये जगह पूरी तरह से हिलने लगती है। तभी जमीन के अंदर से रेड कलर का लिक्विड बाहर निकलने लगता है और यहाँ पर एक पूल बन जाता है। ज़ुइंग कहता है तो इसकी वजह से उस डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस को ताकत मिल रही थी, पर आखिर ये चीज है क्या? इसके बाद व्यू चेंज होता है और हम डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस को देखते हैं। वो डीमंस के जनरल यान के पास आया होता है। जनरल यान कहता है कि आखिर डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस को यहाँ आने की क्या जरूरत पड़ गई। तो demon god of darkness general Yan को एक कीमती स्टोन देते हुए कहता है ये आपकी कल्टीवेशन में मदद करेगा। जनरल यान कहता है कि तुम मुझे इतनी कीमती चीज क्यों दे रही हो, क्या इसके बदले में तुम मुझसे कुछ चाहते हो? डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस कहता है कि मेरा सामना कुछ समय पहले डोंगबो ज़ुइंग नाम के एक लड़के से हुआ था जिससे मैं हार गया और हमारी एक कीमती चीज उसके पास चली गई। मुझे तुम्हारी मदद चाहिए ताकि ज़ुइंग को हराकर मैं वो चीज वापस ले सकूं। जनरल यान कहता है कि तुम इतने ताकतवर होने के बावजूद भी उससे हार गए, क्या तुम्हें लगता है कि मैं उसे हरा सकता हूँ? इस पर डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस कहता है कि इस समय मेरे पास अपनी पूरी ताकत नहीं है और मैं बहुत ज्यादा कमजोर हूँ, इसलिए मैं ज़ुइंग से हार गया, पर आप तो डीमंस के जनरल है और बहुत ज्यादा ताकतवर है, मुझे यकीन है कि आप ज़ुइंग को बड़ी आसानी से हरा सकते हो। साथ ही साथ बताता है कि ज़ुइंग बस सेंट लेवल पर है, पर इसके बावजूद भी वो काफी ज्यादा ताकतवर है। अगर हमने उसे अभी नहीं रोका तो ज़ुइंग तीन सौ से पाँच सौ सालों के अंदर जिया क्लैन का सबसे ताकतवर वॉरियर बन जाएगा और हमारे लिए मुसीबत खड़ी करेगा। इसके बाद जनरल यान कहता है कि मैं ज़ुइंग को मारने में तुम्हारी मदद करूंगा। अगले सीन में हम देखते हैं कि एल्डर साओ भी ज़ुइंग के पास पहुंच गए थे और जब वो उस अंडरग्राउंड पूल को देखते हैं तो बताते हैं कि ये तो शैतान का कुआं है। मास्टर क्यूबाई हैरान होते हुए कहते हैं कि मैंने तो बस शैतान के कुएं के बारे में अफवाहें सुनी थी, मुझे यकीन नहीं था कि ऐसी चीज असल में होती है। इस पर ज़ुइंग कहता है कि क्या डीमंस इस कुएं में नहा करके अपनी ताकत को बढ़ाते हैं?
जुइंग की बातें सुनकर एल्डर साहब हंसते हुए कहते हैं कि अगर तुम्हारी ये बातें डीमन गॉड सुन लेता तो वो गुस्से से पागल हो जाता। साथ ही साथ एल्डर साहब बताते हैं कि तुम जो ये डीमन बीस्ट का सर देख रहे हो इसे खुद ग्रेट डीमन गॉड द्वारा रिफाइन किया गया है। इसकी मदद से डीमन अपने साथियों से बातें कर सकते हैं, जैसे हम अपने कम्युनिकेशन ब्रेसलेट के थ्रू बातें करते हैं। और इस डीमन बीस्ट के सर से डीमंस अपनी पावर को डीमन वर्ल्ड से ह्यूमन वर्ल्ड में भेज सकते हैं। यहाँ तक कि डीमंस इस शैतान के कुएं की मदद से किसी भी इंसान को डीमन में बदल सकते हैं और मरे हुए इंसान को भी जिंदा कर सकते हैं। इसके बाद वो डीमन गॉड का गुलाम बन जाएगा। इन शैतान के कुएं को बनाने में बहुत समय लगता है। डीमंस जरूर कुछ तो बड़ा प्लान कर रहे थे और जुइंग आज तुम्हारी मदद से डीमंस की बहुत जरूर चीज हमारे हाथ लग गई है और वो जुइंग को शाबाशी देते हैं। दूसरी तरफ हम जनरल यान को देखते हैं और उसे भी डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस ने सारी बातें बता दी थी। जनरल यान गुस्से में कहता है कि शैतान का कुआं ग्रेट डीमन गॉड के लिए बहुत ज्यादा जरूरी था और तुमने उसे गवा दिया। तो डीमन गॉड जनरल यान से माफी मांगते हुए कहता है कि मुझे माफ कर दो, पर हम उसे दोबारा हासिल कर सकते हैं, हमें बस जुइंग को हराना होगा, वो स्नो ईगल में रहता है। इस पर जनरल यान कहता है कि तुम मुझे मत बताओ कि मुझे क्या करना है और डीमन गॉड भी यहाँ से चला जाता है। जनरल यान उस क्रिस्टल को तोड़ते हुए कहता है कि ये डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस बिल्कुल कचरा है जो शैतान के कुएं को प्रोटेक्ट भी नहीं कर पाया। अगर ये ग्रेट डीमन गॉड के लिए इम्पोर्टेंट नहीं होता तो मैं इस कचरे को यहाँ आने भी नहीं देता। इसके बाद जनरल यान स्नो ईगल में अटैक करने का डिसाइड करता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि जुइंग स्नो ईगल में वापस आ गया था और वो सारी बातें सभी को बता देता है कि उसके साथ क्या क्या हुआ था। वो सभी आपस में बातें कर रहे थे कि तभी यहाँ पर यूजिन भी आ जाती है और इसके बाद जुइंग और यूजिन एक दूसरे के साथ बैठकर प्यार भरी बातें करने लगते हैं। दूसरी तरफ हम एक डीमन को देखते हैं जो पैलेस के अंदर आ गया था और एक सोल्जर को मार देता है। यहाँ जुइंग और यूजिन को भी डेमोनिक ऑरा महसूस होता है और उन्हें पता चल जाता है कि डीमंस ने यहाँ हमला कर दिया है। अगले सीन में हम कुछ सोल्जर को भागते हुए देखते हैं जिनको मारने के लिए डीमंस उनके पीछे पड़े थे, पर तभी यहाँ पर जुइंग और यूजिन पहुंच जाते हैं और उन डीमंस को मार देते हैं। पर तभी यहाँ पर और भी ज्यादा डीमंस आने लगते हैं और जुइंग और यूजिन पर हमला कर देते हैं। जुइंग अपनी फायर पावर का इस्तेमाल करते हुए डीमंस को मारने लगता है और यूजिन अपनी आइस पावर का इस्तेमाल करते हुए डीमंस को मारने लगती है। पर वो जितने डीमंस को मार रहे थे उतने ही और डीमंस आते जा रहे थे। एक डीमन जुइंग पर पीछे से अटैक करता है पर जुइंग उसे देख लेता है और उसके अटैक से बच जाता है। हम देखते हैं कि वो डीमंस मिलकर जुइंग और यूजिन को चारों तरफ से घेर लेते हैं, पर तभी जुइंग और यूजिन मिलकर एक पावरफुल अटैक करते हैं और यहाँ पर एक जोरदार धमाका होता है जिससे वो सारे के सारे डीमंस मारे जाते हैं। जनरल यान भी ये सब दूर से देख रहा था और कहता है कि जुइंग सेंटे लेवल में होने के बावजूद भी काफी ज्यादा ताकतवर है। इस पर जनरल यान के साथ वाला डीमन कहता है कि हमें टीयर फोर और टीयर फाइव के डीमंस को बुलाकर जुइंग के साथ इस पूरी जगह को खत्म कर देना चाहिए। इस पर जनरल यान कहता है कि हम काफी सालों से यहाँ छिप करके बैठे हैं, अगर इस वक्त मैंने जुइंग को मार दिया तो जिया क्लैन के एल्डर्स को पता चल जाएगा कि डीमन जनरल यहाँ आ चुका है और ये हमारे प्लान के लिए मुसीबत खड़ी कर सकता है, इसलिए हम अभी जुइंग को छोड़ देते हैं, हम जुइंग से अपना बदला बाद में ले लेंगे। इसके बाद वो यहाँ से जाने लगते हैं। तभी जुइंग पीछे मुड़कर देखता है और कहता है कि अभी अभी मुझे एक पावरफुल ऑरा महसूस हुआ था, पर अचानक से वो गायब हो गया। यूजिन कहती है कि जरूर वो डीमंस ही होंगे। तो जुइंग कहता है कि वो बहुत पावरफुल ऑरा था, ऐसा लगता है कि बहुत पावरफुल डीमंस था, क्या ऐसा हो सकता है कि वो डीमंस का जनरल हो? अगर ऐसा है तो मुझे जल्द से जल्द एल्डर के पास जाकर इसकी रिपोर्ट देनी होगी। इस पार्ट की शुरुआत में हम देखते हैं कि ग्रेट डीमन गॉड का थर्ड प्रीस्ट जनरल यान के पास आया था। वो जनरल यान से कहता है कि तुम्हें ऐसी क्या बात करनी पड़ेगी जो तुमने मुझे यहाँ बुलाया। जनरल यान कहता है कि ग्रेट डीमन गॉड ने तुम्हें सिया क्लैन पर नजर रखने को कहा था, पर तुमने कभी जुइंग के बारे में मुझे नहीं बताया। मैंने उस पर अपने कुछ डीमन से अटैक करवाया था और मुझे पता चला कि उसने इतनी कम उम्र में सेकेंड लेवल की ट्रू मीनिंग को मास्टर कर लिया है। तुम्हें ऐसे वॉरियर के बारे में मुझे बताना चाहिए। इस पर थर्ड प्रीस्ट कहता है कि डोंगबो जुइंग बस एक नया ट्रांसेंडेंट वॉरियर है जो बस मिडिल सेंटर लेवल पर है। वो हमारे सामने एक बच्चे से ज्यादा कुछ भी नहीं है। मेरे पास ऐसे कई सारे डीमन गॉड है जो उसे बड़ी आसानी से हरा सकते हैं। तो इस पर जनरल यान कहता है कि उस जुइंग ने डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस को हरा दिया और शैतान का कुआं भी हासिल कर लिया, तुम अभी भी उसे बच्चा समझ रहे हो। थर्ड प्रीस्ट कहता है कि तुम्हारे कहने का क्या मतलब है कि मैंने जुइंग के बारे में जानबूझकर तुम्हें नहीं बताया और इसलिए शैतान का कुआं तुम्हारे हाथों से निकल गया। तुम इस सब का जिम्मेदार मुझे बता रहे हो और अगर तुम ऐसा सोचते हो तो मैं तुम्हें बता दूं कि इसमें तुम्हारे कमजोर डीमन की गलती है, ना कि मेरी गलती। अगर शैतान के कुएं को मेरे डीमंस प्रोटेक्ट कर रहे होते तो आज वो हमारे पास होता। इसके बाद जनरल यान पूछता है कि तुम ग्रेट डीमन गॉड की बॉडी को कैसे अवेकन करने वाले हो। तो इस पर थर्ड प्रीस्ट कहता है कि तुम्हें इन सब के बारे में जानने की कोई जरूरत नहीं है। ग्रेट डीमन गॉड द्वारा जो तुम्हें काम दिया गया है तुम्हें उस पर ध्यान देना चाहिए। बस इतना जान लो कि ग्रेट डीमन गॉड की बॉडी जल्द ही अवेकन होने वाली है। इसके बाद थर्ड प्रीस्ट यहाँ से जाने लगता है। जनरल यान को थर्ड प्रीस्ट बिल्कुल भी पसंद नहीं था क्योंकि थर्ड प्रीस्ट एक इंसान है और जनरल यान को इंसान बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अगले सीन में हम जुइंग को देखते हैं। वो एल्डर चैन के पास आया होता है। वो एल्डर चैन को बता देता है कि कुछ समय पहले डीमंस ने स्नो ईगल पर हमला किया था और वहाँ जो कुछ भी हुआ। एल्डर चैन हैरान होते हुए कहते हैं कि क्या तुम्हें यकीन है जिसका ऑरा तुमने महसूस किया था वो डीमंस का जनरल था? जुइंग कहता है कि मुझे पूरी तरह से यकीन नहीं है, पर वो बंदा जो भी था उसकी पावर डेमीगॉड लेवल के जितनी थी। एल्डर चैन कहते हैं कि अगर वो सच में डीमन जनरल था तो ये हमारे लिए बुरी खबर है, वो फिर से स्नो ईगल पर हमला कर सकता है। जुइंग कहता है कि अगर मेरा सामना उसके साथ दोबारा हुआ तो मैं इस बार उसे पूरी तरह से खत्म कर दूंगा।
एल्डर चैन कहते हैं कि मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। इसके बाद एल्डर चैन पूछते हैं कि जब तुम्हारी fight demon god of darkness के साथ हुई थी तो वो तुम्हारे हाथों से बचकर कैसे भाग गया, क्योंकि डीमंस की ताकत ह्यूमन वर्ल्ड में कम हो जाती है और तुम्हारे साथ तो क्यूबाई भी थे, तुम दोनों मिलकर उसे बड़ी आसानी से हरा सकते थे। इस पर जुइंग कहता है कि मैंने और ब्रदर क्यूबाई ने डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस पर हमला करने के लिए एक सरप्राइज अटैक प्लान किया था, लेकिन जब ब्रदर क्यूबाई ने डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस पर हमला किया तो वो अचानक से बचकर भागने में कामयाब हो गया। जुइंग की बातें सुनकर एल्डर चैन को मास्टर क्यूबाई पर थोड़ा शक होने लगता है, क्योंकि मास्टर क्यूबाई के अटैक से बचकर भागना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है और demon god of darkness space portal का यूज करके वहां से भागा था और मास्टर क्यूबाई स्पेस की पावर का यूज करते हैं। आप सभी को क्या लगता है, क्या मास्टर क्यूबाई डीमन के साथ मिले होंगे या फिर नहीं? कमेंट में जरूर बताना। जुइंग कहता है क्या आप ब्रदर क्यूबाई पर शक कर रहे हैं? तो एल्डर कहती है कि मुझे बस ऐसा लगा क्योंकि जब तुम्हारी fight demon god of darkness के साथ हो रही थी तब मुझे तुम्हारी मदद के लिए किसी को भेजना था और तब क्यूबाई सबसे पहले तुम्हारी मदद करने के लिए आगे आए थे, पर आज से पहले क्यूबाई ने इस तरह किसी मिशन में जाने के लिए इतनी जल्दी नहीं करी और तुम दोनों के होते हुए भी अचानक से डीमन गॉड ऑफ डार्कनेस वहां से भागने में कामयाब रहा। जुइंग कहता है कि आप गलत समझ रहे हो, ब्रदर क्यूबाई कभी भी डीमन के साथ नहीं मिल सकते, वो बिल्कुल मेरे बड़े भाई की तरह है, इसलिए वो मेरी मदद करने के लिए सबसे पहले आना चाहते थे। इस पर एल्डर चैन कहते हैं कि तुम्हारा कहना भी गलत नहीं है, पर मैं अभी पूरे यकीन से कुछ नहीं कह सकता, इसलिए मैं क्यूबाई पर नजर रखूंगा और आज हमारे बीच जो कुछ भी बातें हो गई वो बातें तुम किसी और को मत बताना। इसके बाद व्यू चेंज होता है और हम ग्रेट डीमन गॉड के ग्रेट प्रीस्ट को देखते हैं। उसने सभी डीमन जनरल को अपने पास बुलाया था। तभी यहाँ पर आइस डीमन आता है और वो ग्रेट प्रीस्ट से कहता है कि शैतान का कुआं हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था और तुम जैसे कमजोर लोगों की वजह से वो आज हमारे हाथ से चला गया। ग्रेट प्रीस्ट कहता है कि तुम्हें मेरे साथ तमीज से बात करनी चाहिए, तुम मत भूलो कि इस वक्त कहाँ पर खड़े हो। और दोनों के बीच बहस होने लगती है। तभी यहाँ पर एक और डीमन लेडी आ जाती है और दोनों को झगड़ने से रोकती है। इसके बाद यहाँ पर शैडो डीमन, माउंटेन डेविल और जनरल यान भी आ जाता है। जनरल यान सभी को देखकर कहता है कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम अभी तक जिंदा रहोगे। इसके बाद वो सभी मिलकर मीटिंग करने लगते हैं कि जिया क्लैन वालों ने डीमंस को ढूंढना शुरू कर दिया है और उन्होंने हमारे कई सारे डीमंस को मार दिया है, हमें उन्हें रोकने के लिए कुछ करना चाहिए। साथ ही साथ वो प्लान भी करते हैं कि जब ग्रेट डीमन गॉड को उनकी बॉडी मिल जाएगी तो वो ह्यूमन वर्ल्ड में हमला कर देंगे। जनरल यान कहता है कि मैं अपने डीमन से कुछ ट्रांसेंडेंट वॉरियर को मरवाकर ह्यूमंस में डीमन का डर फैला दूंगा। तो आइस डीमन कहता है कि तुमने कुछ समय पहले स्नो ईगल पर हमला किया जहाँ से तुम हार कर वापस आ गए, इसलिए तुम्हें तो चुप ही रहना चाहिए। और दोनों एक दूसरे से बहस करने लगते हैं। तभी ग्रेट डीमन गॉड गुस्से में कहता है कि तुम सभी मेरे सबसे वफादार डीमंस हो, तुम्हें इस तरह से आपस में नहीं झगड़ना चाहिए। और ग्रेट डीमन गॉड की सोल इस वक्त इस बड़े से स्टैचू के अंदर है। साथ ही साथ ग्रेट डीमन गॉड कहता है कि मेरे जागने का समय जल्द ही होने वाला है, इसलिए तुम्हें हमारे प्लान के हिसाब से चलना है। जनरल यान कहता है कि ग्रेट डीमन गॉड, हम सभी आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेंगे। इसके बाद व्यू चेंज होता है और हम स्नो ईगल का सीन देखते हैं। यहाँ एल्डर आकर स्नो ईगल पैलेस के चारों तरफ एक सील लगा देते हैं ताकि कोई भी डीमंस अंदर ना आ सके। जूइंग सभी एल्डर का शुक्रिया अदा करता है। एल्डर साओ जूइंग से उन डीमन के बारे में पूछते हैं जिन्होंने स्नो ईगल पर हमला किया था, पर जूइंग को एल्डर चैन ने सारी बातें बताने को मना किया था, इसलिए जूइंग उन्हें बस इतना ही बताता है कि जिन डीमन ने स्नो ईगल पर हमला किया था वो टियर थ्री के डीमंस थे और इससे ज्यादा मैं उन डीमन के बारे में नहीं जानता। इसके बाद एक एल्डर जूइंग से कहता है कि तुम जिया क्लैन के बहुत बहादुर योद्धा हो और तुमने कई बार डीमंस को मारकर जिया क्लैन को प्रोटेक्ट किया है, इसलिए मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं कभी भी तुम्हारे स्नो ईगल को डीमन द्वारा तबाह नहीं होने दूंगा। इसके बाद वो सभी अलविदा बोलकर यहाँ से चले जाते हैं और कुछ देर बाद हम मास्टर क्यूबाई और जूइंग को देखते हैं। मास्टर क्यूबाई कहते हैं कि जूइंग, डीमंस के हमले बढ़ते ही जा रहे हैं, इसलिए मुझे डीमंस को ढूंढने के लिए जाना पड़ेगा और मैं नहीं जानता कि हमारी दोबारा मुलाकात कितने समय बाद होगी। जूइंग कहता है कि हम एक दूसरे से कितने भी दूर चले जाएं, पर हम हमेशा एक दूसरे के भाई रहेंगे। इसके बाद मास्टर क्यूबाई कहते हैं कि मैंने तुम्हारी fight demon god of darkness के साथ देखी, तुम पहले से काफी ज्यादा ताकतवर हो गए हो और मैंने काफी समय से तुम्हारे साथ ट्रेनिंग भी नहीं करी है, इसलिए मैं देखना चाहता हूँ कि तुम कितने ताकतवर हो गए हो। जूइंग कहता है कि मैं काफी समय से डीमंस के साथ फाइट करने में बिजी था, इसलिए मैं अपनी प्रैक्टिस में ज्यादा ध्यान नहीं दे पाया। पर तभी अचानक से मास्टर क्यूबाई जूइंग के ऊपर एक स्लैश करते हैं जिसे जूइंग डॉज कर लेता है। तो अब जूइंग भी फाइट करने के लिए रेडी हो जाता है और वो अपने स्पेयर को बाहर निकालता है। मास्टर क्यूबाई जूइंग से कहते हैं कि तुम इस फाइट के दौरान काफी कुछ सीख सकते हो। तभी जूइंग अपने स्पेयर से मास्टर क्यूबाई पर अटैक करता है, पर वो जूइंग के स्पेयर को बड़ी आसानी से डॉज कर लेते हैं और आसमान में आ जाते हैं। इसके बाद जूइंग अपने स्पेयर को कंट्रोल करते हुए मास्टर क्यूबाई पर बहुत सारे अटैक करने लगता है, पर मास्टर क्यूबाई जूइंग के सभी अटैक को बड़ी आसानी से डॉज कर रहे थे। मास्टर क्यूबाई कहते हैं कि तुम तो बोल रहे थे कि तुम आजकल प्रैक्टिस नहीं कर रहे, पर तुम्हारी स्पेयर चलाने की टेक्निक पहले से काफी ज्यादा बेहतर हो गई है। इसके बाद जूइंग दोबारा से मास्टर क्यूबाई पर अपने स्पेयर से अटैक करता है, तो मास्टर क्यूबाई भी एक स्लैश करते हैं, पर जूइंग का स्पेयर उनके स्लैश को डिस्ट्रॉय करता हुआ मास्टर क्यूबाई को लगने वाला होता है कि तभी मास्टर क्यूबाई एक पोर्टल को ओपन करते हैं और जूइंग का स्पेयर उस पोर्टल के अंदर चला जाता है, जिसे देखकर जूइंग थोड़ा सा हैरान हो जाता है। तभी जूइंग का स्पीयर उसके पीछे से उसके पास आ जाता है। इसके बाद मास्टर क्यूबाई जूइंग के ऊपर कई सारे स्लैश करने लगते हैं, जिसे जूइंग डॉज करता जा रहा था। साथ ही साथ मास्टर क्यूबाई जूइंग से कहते हैं कि तुम चार एलिमेंट की पावर इस्तेमाल कर सकते हो, पर अपने दुश्मनों पर अटैक करने के लिए तुम्हें अपने दुश्मनों की पावर के बारे में भी पता होना चाहिए कि वे कितने ताकतवर हैं। जूइंग मास्टर क्यूबाई के सभी अटैक को रोक लेता है, पर तभी मास्टर क्यूबाई जूइंग के ऊपर एक अचानक से स्लैश करते हैं, जिसे ज़ुइंग बड़ी मुश्किल से डॉज करता है। मास्टर क्यू भाई ज़ुइंग से कहते हैं कि छोटे भाई ज़ुइंग, तुम पहले से काफी ज्यादा ताकतवर हो गए हो, पर अभी भी तुम्हें अपनी प्रैक्टिस पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए और अपने दुश्मनों को कमजोर मत समझना, क्योंकि वो तुम पर कभी भी और कहीं से भी अटैक कर सकते हैं। ज़ुइंग कहता है कि मैं आपकी सभी बातों को ध्यान रखूंगा। इसके बाद मास्टर क्यूबाई कहते हैं कि अब मेरे यहाँ से जाने का समय आ गया, तुम अपना ध्यान रखना, हम काफी समय तक शायद ना मिले। और इसके बाद वो यहाँ से चले जाते हैं।